जय सोम नगत, कारक्रम में हमारे साथ जुड रहे हम सभी के स्रध्धे लाल कृष्ण अडवानी जी, देश के ग्रह मंत्री स्री अमिश शाह जी, श्रिपद नाइक जी, अजय भर्ड जी, गुजरात के मुख्य मंत्री विजय जी, गुजरात के उपमुख्य मंत्री नितिन भाई, गुजरात सरकार में परियटन मंत्री जवाहर जी, वासन भाई, लोग सभा में मेरे साथी राजेश भाई, सोमनात मंदे ट्रस्के ट्रस्ट श्री प्रमीन लहरी जी, सभी स्रद्धालों, देवियों और सज्जनों, मैं इस पवित्र अवसर पर वीडियो कांफरेंस के जरिये जुड रहा हूं, लेकिन मन से मैं स्वयम को भगवान श्री सोमनाथ के चरणों में ही अनुफ़व कर रहा हूं। मेरा सोभाग्य है कि सोमनाथ मंदि ट्रस के अध्यक्ष के रूप में मुझे इस पुन्ड स्थान की सेवा का अवसर मिलता रहा है। आज एक बार फिर हम सब इस पवित्र तिर्ख के काया कल्ब के साक्षी बन रहे हैं। आज मुझे समूत्र दर्शन पत्थ, सोमनाथ प्रदर्शन गैलरी और जिर्डोधार के बार नए स्वरूप में जुना सोमनाथ मंदिर के लोकारपन का सवभाग्य मिला है। साथ ही आज पारवती माता मंदिर का सलान्याद भी हुआ है। इतना पुनित संयोग और साथ में सावन का पवित्र महिना, मैं मानता हूँ ये हम सब के लिए भगवान सोमनाथ जी के आशिरवात की ही सिद्धी है। मैं इस आउसर पर आप सभी को, ट्रस के सभी सदस्यों को और देश विदेश में भगवान सोमनाथ जी के करोडों भक्तों को बधाई देता हूँ। विशेश रुप से आज मैं लोह परोश सरदार वल्लब भाई पटेल जी के चरणों में भी नमन करता हूँ। जिनोंने भारत के प्राचिन गवरों को उनरजिमित करने की इच्छा शक्ती दिखाई। सरदार साहब सोमनाथ मंदिर को स्वतंत्र भारत की स्वतंत्र भावना से जुड़ा हुआ मानते थे। यह हवारा सवभाग्य है कि आज आज़ादी के 75 साल में आज़ादी के अमृत महोत्सों में हम सरदार साहब के प्रयासों को आगे बढ़ा रहे हैं। सोमनाथ मंदिर को नई भग्वता दे रहे हैं। आज मैं लोकमाता अहल्यबाई होलकर को भी प्रणाम करता हूं। जिनोंने विश्वनाथ से लेकर सोमनाथ तक कितने ही मंदिरों का जिर्णोधार कराया। प्राचीनता और आधुरिकताच का जो संगम उनके जीवन में था। आज देश उसे अपना आदर्श मान करके आगे बढ़ रहा है। साथियों स्टेच्य आफ यूनिटी से लेकर कच्छ के काया कल्प तक परेटन से जब आधुनित्ता जुडती है तो कैसे परनाम आते हैं गुजरात ने इसे करीब से देखा है। ये हर कालखन की मांग रही है कि हर धार्मिक परेटन की दिशा में भी नई संभावनाओं को तलासें। लोकल अर्थववस्ता से तिर्थी आत्राओं का जो रिष्टा रहा है उसे और मजबुत करें। जैसे कि सोमनात मंदिर में अभी तक पूरे देश और दुनिया से स्रधालू दर्शन करने आते थे। लेकिन अब यहां समुद्र दर्शन पत्थ, प्रदर्शनी, पिल्ग्रिब प्लाजा और शौपिंग कॉंप्लेक्स भी परियाटकों को आकर्शित करेंगे। अब यहां आने वाले स्रधालू जुना सोमनात मंदिर के भी आकर्शक्ष्वरूप का दर्शन करेंगे, नए पार्वति मंदिर का दर्शन करेंगे, इससे यहां नए अवसरों और नए रोजगार का भी स्रजन होगा और स्थान की दिव्यता भी बढ़ेगी। यही नहीं प्रामनेड जैसे निर्बान से समुद्र के किनारे खड़े हमारे मंदिर की सुरक्षा भी बढ़ेगी। आज यहां सोमनात एक्जिविशन गैलेरी का लोकारपण भी हुआ है। इससे हमारे युवाओं को आने वाली पीडी को उस इतिहास से जुड़ने का हमारी आस्ता को उसके प्राचीन स्वरुप में देखने का उससे समझने का एक आउसर भी मिलेगा। साथियों सोमनात तो सदियों से सदा सीव की भूमी रही है। और हमारे यहां सास्त्रों में कहा गया है शम करोति सह शंकरह अर्थात जो कल्यान को जो सिद्धी को प्रदान करे वो शीव है। यह शीव ही है जो विनास मैं भी विकास का बीज अंकुरित करते हैं। समहार मैं भी स्रजन को जन्व देते हैं। इसलिए शीव अविनाशी है, शीव अव्यक्त है और शीव अनादी है। और इसलिए तो शीव को अनादी योगी कहा गया है। इसलिए शीव में हमारी आस्ता हमें समय की सिमाओं से परे, हमारे अस्त्वित्व का बोध कराती हैं, हमें समय की चुनोतियों से जूजने की शक्ति देती हैं। और सोमनात का ये मंदीर हमारे इस आत्म विश्वास का एक प्रेनना स्थल है। साथियों, आज दुनिया में कोई भी व्यक्ति इस भव्य सम्रचना को देखता है, तुसे केवल एक मंदीरी नहीं दिखाई देता है। उसे एक ऐसा अस्तित्व दिखाई देता है, जो सेंकडों, हजारों, सालों से प्रेना देता रहा है। जो मानवता के मुल्यों की गोशना कर रहा है। एक ऐसा स्थल जिसे हजारों साल पहले हमारे रुश्यों ने प्रभास ख्षेत्र यानी प्रकास का ज्यान का ख्षेत्र बताया था। और जो आज भी पूरे विश्व के सामने ये आहवान कर रहा है कि सत्य को असत्य से हराया नहीं जा सकता। आस्था को आतंग से कुछला नहीं जा सकता। इस मंदीर को सेंकडों सालों के इतिहास में कितनी ही बार तोड़ा गया। यहां की मुर्थियों को खंडित किया गया। इसका अस्तित्व मिटाने की हर कोशिश की गई। लेकिन इसे जितनी भी बार गिराया गया वे उतनी ही बार उठखड़ा हुआ। इसलिए भगवान सोमराथ मंदीर आज भारती नहीं पूरे विश्व के लिए एक विश्वास है और एक आश्वासन भी है। जो तोड़ने वाली शक्तियां है जो आतं के बल्बुत्ते सामरज्य खड़ा करने वाली सोच है। वो किसी कालखन में कुछ समय के लिए भले हावी हो जाए लेकिन उसका स्तित्व कभी स्थाई नहीं होता। वो जादा दिनों तक मानवता को दवा कर नहीं रख सकती। ये बात जितनी तब सही थी जब कुछ आतताई सोमनात को गिरा रहे थे। उतनी ही सही आज भी है जब विश्व ऐसी विचार धाराओं से आशंकित है। साथियों हम सभी जानते हैं सोमनात मंदिर की पुनन निर्मार्चे लेकर भव्य विकास की ये यात्रा केवल कुछ सानों या कुछ दशकों का परणाम नहीं है। ये सदियों की द्रड इच्छा शक्ती और वैचारिक नरंतरता का परणाम है। डॉक्टर राजेंदर प्रशाज जी, सरदार बल्लभाई पटेल और कमा मुंसी जैसे महनुभाव ने इस अभियान के लिए आजादी के बाद भी कठीनाईयों का सामना किया। लेकिन आखिर कर 1950 में सोमनात मंदिर आधुनिक भारत के दिव्य स्तंब के रुप में स्थापिद हो गया। कठीनाईयों के सवहार्दपन समाधान की प्रतिवित्यता के साथ आज देश और आगे बढ़ रहा है। आज राम मंदिर के रूप में नए भारत के गवरों का एक प्रकासि स्तंब भी खड़ा हो रहा है। साथियों हमारी सोच होनी चाहिए इतिहास से सिक्कर वर्तमान को सुधारने की एक नया भविष्य बनाने की। इसलिए जब मैं भारत जोड़ो आंदोलन की बात करता हूँ, तो उसका भाव केवल भावगोलिक या वैचारिक जुड़ाव तक सिमित नहीं है। ये भविष्य के भारत के निर्मान के लिए हमें हमारे अतीत से जोड़ने का भी संकल्प है। इसी आत्म विश्वात पर हमने अतीत के खंधरों पर आदोनिक गवरों का निर्मान किया है। अतीत की प्रेणाओं को संजोया है। जब राजे इंदर प्रसाज जी सोमनाफ आये थे तो उन्होंने जो कहा था वो हमें हमेशा याद रखना है। उन्होंने कहा था सदियों पहले भारत सोने और चांदी का भंडार हुआ करता था। दुनिया के सोने का बड़ा हिस्सा तब भारत के मंदिरों में ही होता था। मेरी नजर में सोमनाथ का अपना दिन्वान उस दिन पूरा होगा। जब इसकी निव पर विशाल मंदिर के साथ ही सम्रुद्ध और संपन्न भारत का भव्य भवन भी तैयार हो चुका होगा। सम्रुद्ध भारत का वो भवन जिसका प्रतीर सोमनाथ मंदिर होगा। हमारे प्रथम राश्पती डॉक्टर राजेंद्र प्रसाज जी का ये सपना हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है। साथियों हमारे लिए इतिहास और आस्था का मूल भाव है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। हमारे यहाँ जिन द्वादस जोति लिंगों की स्थापना की यहे हैं, उनकी शुरुवात सवराष्ट्रे सोमनाथम, सवराष्ट्रे सोमनाथम के साथ सोमनाथ मंदिर से ही होती है। पस्चिम में सोमनाथ और नागेश्वर से लेकर, पूरब में बाइदनाथ तक, उत्तर में बाबा केदारनाथ से लेकर, दक्षिण में भारत के अंतिम छोर पर विराजमान स्री रामेश्वर तक, यह बारा जोतिरलिंग पूरे भारत को आपस में पिरोने का काम करते हैं। इसी तर हमारे चारों धामों की ववस्ता, हमारे शक्ती पीठों की संकल्पना, हमारे अलग-अलग कोनों से अलग-अलग तिर्थों की स्तापना, हमारी आस्था की यह रूपरेखा वास्तों में एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना की ही अभीवक्ती हैं। दुनिया को सदियों से आश्चेर्य होता रहा कि इतनी विविदताओं से भरा भारत एक कैसे हैं, हम एक जूट कैसे हैं लेकिन जब आप पूरप में हजारों किलोमिटर चल कर पूरप से पस्टीम सोमनाद के दर्सन करने वाले सद्धालों को देखते हैं कि आद दक्षिर भारत के हजारों हजार भक्तों को काशी की मिट्टी को मस्तक पर लगाते देखते हैं तो आपको ये एसास हो जाता है कि भारत की ताकत क्या है हम एक दूसरे की भाशा नहीं समझ रहें बेश बुजा भी अलग, खान पान की आदते भी अलग लेकिन हमें एसास होता है हम एक हैं हमारी इस आध्धात्मिक ताने सदियों से भारत को एकता के सुत्र में पिरोने में आपसी समवार स्थापित करने में एहम भूमी का निभाई हैं और हम सभी का दाईत्व हैं इसे निरंतर मजबूत करते रहना साथ क्यों आज पूरी दुनिया भारत के योग, दर्शन, अध्यात्मा और संस्कृती की और आकरशित हो रहे हैं हमारी नई पीड़ी में भी अब अपनी जड़ों से जुड़ने की नई जागरुकता आई हैं इसलिए हमारे टूरीजम और आध्यात्मिक टूरीजम के खेत्र में आजराश्ट्रिय और अंतराश्ट्रिय संभावनाएं हैं इन संभावनाओं को आकार देने के लिए देश आज आध्यूनिक इंफ्रस्ट्रक्चर बना रहा है प्राचिन गवरों को पुनर जिवित कर रहा है रामायन सर्कीट का उधारन हमारे सामने हैं आज देश दुनिया के कितने ही राम भक्तों को रामायन सर्कीट के झरीए भगवान राम के जीवन से जुड़े नए नए स्थानों की जानकारी मिल रही है भगवान राम कैसे पूरे भारत के राम है इन स्थानों पर जाकर हमें आज ये अनुभव करने का मोका मिल रहा है इसी तरह बुद्ध सरकीट पूरे विश्व के बवध अनिवाईयों को भारत में आने की परियटन करने की सुविधा दे रहा है। पर टूरी सरकीट को विश्व कर रहा है। इन सरकीट से देश के कई उपेक्षित इलाकों में भी परियटन और विकास के आउसर पैदा होगे हैं। साथियों हमारे पुर्वजों की दुरद्रष्टी इतनी थी कि उन्होंने दूर सुदूर छेत्रों को भी हमारी आस्ता से जोडने का काम किया। उनके अपने पन का बोध कराया। लेकिन दुरभाग्य से जह हम सक्षम हुए जब हमारे पास आधुनिक तक्नीक और समसादन आए तो हमने इन इलाकों को दुरगम समझ कर उसे छोड़ दिया। हमारे परवतिय इलाके इसका बहुत बड़ा उदान है। लेकिन आज देश इन पवित्र तिर्थों की दूरियों को भी पाट रहा है। बाबा केदार नाज का विकास हो या उत्राखन में चार धाम यात्रा के लिए कठीन पहड़ों में टरनल और हाइवेज का निर्मान हो। वैश्णो देवी मंदिर के आसपांच विकास हो या पुर्वोत्तर तक पहुंच रहा हाइटेक इन्फरस्रक्टर हो और देश में अपनों से दूरियां सिमट रही है। इसी तरह 2014 में देश ने इसी तरह तिर्थ स्थानों के विकास के लिए प्रसाद स्किम की भी गोशना की थी। इस योजना के तहट देश में करीब करीब 40 बड़े तिर्थ स्थानों को विक्सित किया जा रहा है। जिन में 15 प्रोजेक्स का काम पूरा भी कर लिया गया है। गुजरात में भी 100 करोड से जादा के तीन प्रोजेक्स पर प्रसाद योजना के तहट काम चल रहा है। गुजरात में सोमनाथ और दूसरे टूरिस स्पोर्ट और शहरों को भी आपस में जोड़ने के लिए कनेक्टिविटी पर विशेद ध्यान दिया जा रहा है। कोशिज ये कि जब परियाटक एक जगह दर्शनकर ने आए तो दूसरे परियाटक स्थलों तक भी जाए। इसी तरह देश भर में 19 आइकोनिक टूरिस्ट डेस्टिनेशन की पहचान कर आज उन्हें विक्सित किया जा रहा है। ये सभी प्रोजेक्स हमारी टूरिस्ट इंडस्ट्री को आने वाले समय में एक नई उर्जा देंगे। चाथियों परियाटक के जरिये आज देश सामान्य मानवी को नकेवल जोड रहा है बलकि खुद भी आगे बढ़ रहा है। इसी का परणाव है कि 2013 में देश ट्रावेल एंड टूरिजम कंपिटिटिवनेस इंडस्ट में जहां 65 स्थान पर था आज शिक्ष्टि फिप्थ। बही 2019 में 34 स्थान पर आगया 34 अंतराष्टिय परियाटन को बढ़ावा देने के लिए देश ने इन 7 सालों में कई नितिकत फैसले भी किये हैं जिनका लाब देश को आज हो रहा है देश ने इविजारिजिम वीजा ओन एराइवल जैसी व्यवस्थाओं को आगे बढ़ाया है और वीजा की फिस को भी कम किया है इसी तरह टूरिजम सेक्टर में होस्पिटालिटी के लिए लगाने वाले जीएश्टी को भी गटाया ग बहुत लाब होगा और कोवीड के प्रभावों से उबरने में भी मदद मिलेगी कई फ्रेंस ने परियाटों को के इंट्रेस को ध्यान में रखकर भी किये गए हैं जैसे कि कई परियाटक जब आते हैं तो उनका उस्षा एडवेंचर को लेकर भी होता है इसे ध्यान में रखते हुए हैं देश्ट ने 120 माउंटेन पिक्स को भी ट्रेकिंग के लिए खोला है परियाटकों को नई जगव पर असुविदा ना हो नई जगवों की पूरी जानकारी मिले इसके लिए भी प्रोग्रेम चलाकर गाइड्स को ट्रेंड किया जा रहा है इससे बड़ी संख्या में रोजगार के अउसर भी बन रहे हैं साथियों हमारे देश की परंपराएं हमें कठीन समय से निकल कर तकलीप को भूल कर आगे बढ़ना की प्रेणा देती है हमने देखा भी है कोरोना के इस समय में परियटन लोगों के लिए उमीद की कीरण है इसलिए हमें अपने परियटन के स्वभाव और संस्कृति को लगातार विस्तार देना है आगे बढ़ना है और खुद भी आगे बढ़ना है लेकिन साथ ही हमें ये भी ध्यान रखना है कि हम जरूरी सावधानिया जरूरी बचाव का पूरा खयाल रखे मुझे भी स्वास है इसी भावना के साथ देश आगे बढ़ता रहेगा और हमारी परंपराए हमारा गावरव आधुनिक भारत के निर्मान में हमें दिशाद देती रहेगी भगवान सोमनात का हम पर आशिरवाद बना रहें गरीब से गरीब का कल्यान करने के लिए हम में नई नई ख्षमता नई नई उर्जा प्रात्त होती रहें ताकि सर्वक कल्यान के मार को हम समर्भी धाव से सेवा करने के मार्द्यम से जन सामान्य के जीवन में बडलाव ला सके इनी सुब कामनाओं के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जाये सोमनात कर दो झाल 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 कर झाल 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 झाल